मैं शाद आखे रमानुल्ला की के उर्दू गल्सा इसकूल चलगा हूं कि दस्वी जमात में तीसरा बाब मैट फर्स्ट अल्जिब्रा में इसागी तसाउत का मश्की से टिन अशरिय दो का साथ्वा सवाल लेकर हजीर हुआ हूं बहुत गहर से समझना इसे के एक इसागी तसाउत का ग्यारावा रुखन 16 और 21 रुखन 29 है तो इस तसाउत का 41 रुखन मालूं कीजिए अब इसागी तसाउत दियावा नहीं उसका तवातूर दियावा नहीं लेकिन ग्यारावा रुखन और सोलावा रुखन अपने ग्यारावा रुखन 16 है और 21 रुखन 29 और उसी पर से जो एक तालीस रुखन मालूं करना है यानि यहाँ पर हमें जो है थोड़ा सा जो है अपने जहन को पॉलिश करना है और पिछले साल जो हमें 2 मुद्गईूरी खत्यू मसाव थे और इस साल जो है दो मुद्गईूरी खत्यूमा थे पहले बाब में अलिवरा में पढ़े है उसके मताबिक ढया से हल करना पड़ेगा हमें एक इसावी तसावत का ग्यारावा रुपन याने क्या जो दियावार पहले लिख लो ग्यारावा रुपन याने T11 बराबर क्या है 16 और 21 रुपन 29 याने T21 बराबर कितना है 29 और क्या मालूम करने का ओल रहा है T41 41 रुपन करने तो सब्सक्राइब कुछ नहीं करना है सब्सक्राइब हम आदा मार्क हासिल कर लेते TN बराबर A जमा N नफी 10D अब T11 के लिए T11 के लिए N बराबर क्या रहा है प्यारे बच्छो N बराबर 11 Very good चलिए इसमें रख देते T11 बराबर A जमा 11 नफी 1 N की कीमत 11 एक रिजर्ब D T11 कितना है प्यारे बच्छो 16 बराबर A जमा 11 में से एक गए 10 10D इसे मसावाद 1 दे दे इसी तरह T 21 के लिए N बराबर क्या है 21 इसी लिए यही जाप्ते में रखेंगे तो T21 बराबर A जमा 21 नफी A जर्ब D T21 क्या है 29 29 बराबर A जमा 21 में से गए 20 20 जर्ब D 20 D नमबर 2 की मसावाद अब नमबर 2 के नीचे नमबर 1 लिक देगी देखिए दो मुद गई और यह खति मसावादे आगी है हमजाद मसावादे एक यह नहीं इस तरीके से अल करना है आप यहाँ पर कि एक में से एक एगा सीफर बीश में से दस दी गए कितने मचे दस दी और यहां पर क्या कि हमने दो नफ़ी एक समझ में आये हैं समझ में आ रहा है कि आपके इसी लिए कि कि आगे हो पिर ते रहा में दर्ड़ी तेहले तैरा बटे दस ईंगी दस एक दस एक दस-दस प्रतीन बच्छology तो अशार्या लेगे सी double दस त्रिए सिया नस्ब अंग यह में में से पार है तो शुमरबुलिंद के एक दिल से पहले ऑशारिया लगेगा तो यहां पर क्या रहा है एक आशारिया तीन यहां डी की कीमत हासिल होगी है हमारे पास एक आशारिया तीन कि अब क्या मालूम करना है हमें एक तालीसवा रुक्ल पहला रुकल कैसे मालूम करेंगे कि D बराबर 1.3 कोई भी एक जापते पर रखेंगे D बराबर 1.3 क्योंकि 41 रुकल मालूम करने के लिए D असिल हो गया ये मालूम करना जरूरी है और N की कीमत 41 है तो हम जो 41 रुकल आसने से हासिल कर लेंगे तो D बराबर 1 अशारियत 3, 1 में, मसावत 1 में रखने पर क्या असल हो रहा है पहरे बच्छों देखो, 1 में रखेंगे तो 16 बराबर 1 जमा 10 जड़, 1 अशारियत 3 इसलिए 16 बराबर 1 जमा 13 क्या हो जाएगा 13 इसलिए ए बराबर क्या हो जाएगा यह 16 जामा 13 इदर से दर जाएगा 9 13 तो 16 T 41 के लिए A बराबर 3, A बराबर 3, D बराबर 1 आशारिया 3 और N बराबर क्या हैंगा? N बराबर 41, very good, N बराबर 41, इसी लिए फिर से इसी जाप ते में, इसी जाप ते में रखने पर T 41 बराबर, A की कीमत क्या है? 3, जमा N नफी 1, 41 नफी 1, जर्ब D, जर्ब 1 आशारिया 3, इसी लिए T 41 बराबर 3, जमा 40 में से 41 में से गर 40 मच्ची, जर्ब 1 आशारिया 3, यह आशारिया अट जाएगा? यह सीफर के वज़े से या 3, जमा बूलिए 4, 0, 13 यह सीफर के वज़े से अशारिया अट जाएगा? अब तेरा चौक 52 तो बराबर क्या हो जाएगा? तीन जमा बावन इसी लिए T 41 बराबर मुलिए 3 जमा बावन पच्चपन तो हमारा जवाब आ गया है? एक तालीस वा रुपन क्या है? उसे इसावी तसावत का पच्चपन तो इसावी तसावत का तवातूर ना देते हुए, दो अर्खान दिये हुए तो किस तरीके से आसि पच्च में आया, एक ही जापती का इस्तेमाल हो रहा है यहां पार, और T 41 हमें पच्चपन हासिल हुआ है